हे गाइस, तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही netflix की webseries sleeping dog देखकर खत्म करी है। इस सीरीज में टोटल छह एपिसोड हैं और सच बताऊं ये सीरीज मुझे देखकर मज़ा आया। मतलब जो थीम था ना इस सीरीज़ का वो काफ़ी अच्छा था। ऑल्दो इस तरह की सीरीज़ हमने पहले भी काफ़ी बार देख रखी है और अगर आप लोगों ने इस तरह की सीरीज़ देख रखी है तो आप इस सीरीज़ में काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी पाओगे जो आपने पहले भी देख रखी होंगी। स्टिल ये सीरीज़ मुझे पसंद आई यार, क्योंकि जिस तरह से ये सीरीज़ स्टार्ट होती है, अगर मैं कहानी की बात करूँ, चलो पहले सबसे पहले कहानी की बात कर लेता हूँ। तो ये कहानी माइक नाम के एक आदमी की, जो कि पहले डिटेक्टिव था और अभी वो एक केस पे काम कर रहा है जो कि काफ़ी टाइम से क्लोज हो चुका था, लेकिन अभी तक उनको उसका जवाब नहीं मिला था। इसी कारण से वो अभी इस केस पे काम कर रहा है। ये एक ऐसा एजेंट है, ये ऐसा डिटेक्टिव है जो पहले था, मतलब अभी ये डिटेक्टिव नहीं है, और एक कंस्पिरेसी रची जाती है जिसमें इनका भी नाम इन्वॉल्व हो जाता है। अब ये सारी चीज़ें मैं क्या बोल रहा हूँ ये तो आप सीरीज़ देखकर ही समझ पाओगे। अगर मैं स्क्रीन प्ले की बात करूँ ना, स्क्रीन प्ले मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा, क्योंकि जिस तरह से you know time jumps दिखाए गए हैं, हमें एक फोल्डेड स्क्रीन प्ले दिखाया गया जिसकी लेयर्स धीरे धीरे खुलती हैं, वो सारी चीज़ें देखकर काफ़ी मज़ा आया। क्योंकि जिस तरह से ये सीरीज़ स्टार्ट होती है, अपनी सिचुएशन को स्टैब्लिश करती है, हमें बताया जाता है हमें बताया जाता है ये कैरेक्टर्स किस तरह के हैं, ये कैरेक्टर्स की लाइफ किस तरह की, कैरेक्टर्स की लाइफ किस तरह की रही है और अब ये किस तरह की लाइफ जी रहे हैं। वो सारी चीज़ें देखकर मज़ा आता है, क्योंकि हम स्टार्टिंग से ही सीरीज़ में इन्वॉल्व हो जाते हैं और जानना चाहते हैं कि अब आगे क्या होने वाला है और कैसे होने वाला है। फिर जिस तरह से ये सीरीज़ आगे बढ़ती है, अपनी पूरी सिचुएशन को एक्सप्लोर करती है, हमें बताया जाता है कि अब इन सब की लाइफ में कितना कुछ बदल चुका है, इन सब की लाइफ में क्या क्या हो रहा है। फिर जिस तरह से ट्विस्ट एंड टर्न्स आते हैं वो हमें इस सीरीज़ में और भी ज़्यादा इन्वॉल्व करते चले आते हैं और हम जानना चाहते हैं कि अब आगे क्या होने वाला है और कैसे होने वाला है, क्योंकि हर एक ट्विस्ट इतने ज़्यादा अच्छे से लिखा और स्टैब्लिश किया गया है ना, साथ ही साथ प्लेस किया गया है कि हम हर एक ट्विस्ट के साथ इस सीरीज़ में इन्वॉल्व होते चले जाते हैं। ऑल्दो ये लगभग सारे ट्विस्ट प्रेडिक्टेबल रहते हैं, आपको काफ़ी पहले से पता होता है कि ये सब हो सकता है या फिर ये सब होने वाला है। इसी कारण से जिस तरह का इंपैक्ट इन ट्विस्ट को हम पर डालना चाहिए था ना, वो तो ये नहीं डाल पाते हैं, लेकिन फिर भी ये ट्विस्ट हमें सीरीज़ में थोड़ा और इन्वॉल्व कर देते हैं। इसी कारण से हम कहीं भी बोर नहीं होते हैं। जहाँ तक बात है कैरेक्टर डेवलपमेंट और कैरेक्टर्स के बीच के डायनामिक्स की, तो कैरेक्टर्स के बीच के डायनामिक्स मुझे पर्सनली काफ़ी पसंद आए, क्योंकि हर एक जो कैरेक्टर्स के बीच के डायनामिक्स थे ना, वो इतने ज़्यादा अच्छे से ग्रूम किए गए थे कि हम समझ पाते कि ये किस तरह की सिचुएशन से गुजर रहे हैं। और जो कैरेक्टर डेवलपमेंट था वो भी मुझे पसंद आया, स्पेशली माइक के कैरेक्टर को इतने ज़्यादा अच्छे से लिखा और डेवलप किया गया कि हम उसके कैरेक्टर के साथ पूरी तरह से कनेक्ट हो जाते हैं और जो भी वो फील कर रहा होता है ना, वो हम फील कर पाते हैं। इसी कारण से मुझे कैरेक्टर डेवलपमेंट काफ़ी पसंद आया। ऑल्दो बाकी के जो साइड कैरेक्टर्स थे उनको ज़्यादा स्पेस नहीं दिया गया है और मैं चाहता था कि उन कैरेक्टर्स को भी स्पेस दिया जाए, उनको भी अच्छे से डेवलप किया जाए। जहाँ तक बात इस सीरीज़ के नेगेटिव पॉइंट्स की, इस सीरीज़ में काफ़ी नेगेटिव पॉइंट्स हैं, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में ही कहा कि अगर आप लोगों ने इस तरह की सीरीज़ देख रखी होंगी तो आप इस सीरीज़ में काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी पाओगे जो पहले भी आपने देख रखी होंगी। साथ ही साथ जो ट्विस्ट एंड टर्न्स थे वो भी प्रेडिक्टेबल रहते हैं, इसी कारण से वो इंपैक्ट आप पे नहीं आता जो आप डालना चाहते, जो आप पे डालना चाहिए था। साथ ही साथ अगर आप लोग इस सीरीज़ को देखते वक्त बीच बीच में अपना you know mind इधर उधर भटकाओगे तो आपको ये ट्विस्ट किसी भी तरह का कोई इम्पैक्ट नहीं डाल पाएंगे।
इसी कारण से आ, ये एक नेगेटिव पॉइंट बनता है। और भी कुछ पॉइंट्स हैं इस सीरीज़ में, लेकिन उन सब पे बात करके मैं आपको कोई भी स्पॉइलर नहीं देना चाहता। जहाँ तक बात है एक्टिंग की, सभी एक्टर्स का काम अच्छा है, स्पेशली जिन्होंने माइक के कैरेक्टर को प्ले करा है। पर्सनली मुझे उनका काम काफ़ी पसंद आया है। बाकी सभी एक्टर्स का काम भी अच्छा है। जहाँ तक बात है डायरेक्शन और एडिटिंग की, डायरेक्शन ठीक ठाक है, काफ़ी बेटर हो सकता था क्योंकि डायरेक्टर ने कुछ नया करने की कोशिश ज़रूर करी है, लेकिन मेजॉरिटी ऑफ प्लेसेस पे उन्होंने वही रूटीन डायरेक्शन फॉलो किया है जो कि इस तरह की सीरीज़ का होता है। इसी कारण से मैं डायरेक्शन को Uh, मतलब मानता हूँ कि ठीक ठाक ही था, काफ़ी बेटर हो सकता था। जहाँ तक बात है एडिटिंग की, एडिटिंग अच्छी है लेकिन uh, जो पेसिंग है वो थोड़ी और फास्ट की जा सकती थी। तो ओवरऑल मैं यही बोलना चाहूँगा कि ये सीरीज़ काफ़ी अच्छी है, कुछ नेगेटिव पॉइंट्स डेफिनेटली हैं, लेकिन ओवरऑल ये सीरीज़ पर्सनली मुझे काफ़ी पसंद आई है। और अगर आप लोगों ने ये सीरीज़ देख ली तो मुझे कॉमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपको ये सीरीज़ कैसी लगी। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।